नमस्कार स्वागत है आप सभी का हमारे खास कारिक्रम प्रास्नाहों सुईकार में आपके साथ मैं हूँ सुनीता रायशर्मा शुर्क्रिष्ण के प्रिया महीने मारग शिर्ष में ध्यान का विछेश महत्व है आज हम ध्यान के विज्ञान को समझने की कोशिश करेंगे क्योंकि योग ध्यान साधना का सदियों से महत्व है कई महात्माओ, रिशी मुनियों और संतों ने ध्यान को लेकर अपनी अपनी पधधती बताई आपको उन्ही पद्धतियों के जरीए समझाएंगे ध्यान का विज्ञान लेकिन सबसे पहले जानते हैं क्या होता है ध्यान मार्ग शिर्ष में जरूरी है ध्यान जमतकारी है ध्यान का विज्ञान मन को एकागर करता है ध्यान श्री कृष्ण का मन भावन महीना है मार्ग शिर्ष महीनों में मैं मार्ग शिर्ष हूँ काना की ये शब्द ये बताने के लिए काफी है कि मार्ग शिर्ष का महीना कृष्ण भक्तो श्री हरी के सादकों के लिए कितना महत्पून है गीता में एक शब्द कहा गया है कि भोग और आश्वर्य प्रसक्ता नाम तया पहित शेत साम व्यावशायात्मी का बुद्धी शमाधव नभीधियते अर्थात जब हमारा मन फंसार के भोग और आश्वर्य में लग जाता है तो ये भोग और आश्वर्य हमारी चेतना का परहन कर लेते हैं अव्यावशायात्मी का बुद्धी हो जाती है हमारी बुद्धी हमेशा पायदा और नुक्षान देखती है समाधव नभीधियते ऐसे बुद्धी को कभी चैन नहीं मिलता अर्थात ऐसे बुद्धी कभी ध्यान कर ही नहीं सकती है कहते हैं इस महीने में जब तब और ध्यान से बन जाते हैं हर बिगड़े काम मार्क्षिष महीने में श्रकृष्ण का ध्यान और उपासना का फल अमोग है ध्यान में वो शक्ती है जो हमें संसार के सभी कारे करते हुए परमात्मा तक पहुँचा देता है वास्तों में ध्यान हमें स्वयम को देखने, स्वयम को जांचने और स्वयम को परखने की प्रक्रिया है आत्मा को परमात्मा से जोड़ता है ध्यान ध्यान से मिल सकते हैं भगवान तो आखिर ध्यान करने पर इतना जोर क्यों दिया जाता है क्यों ध्यान को इश्वर को पाने का जरिया बताया जाता है देखिए ध्यान का मतलब कांसंट्रेशन इसका मतलब वो व्यक्ति किसी कारी को बड़े सही तरीके से करता है तो ध्यान में रहने से आपके परिडाम योगा करमस कवशलम ध्यान में रहने से आपके करमे कुशलता आपकी बह जाती है इसमें कोई संसे की बात नहीं है मन को किसी विंदू, व्यक्ति या किसी वस्तु पर एकागर करना ध्यान है एकागृता में लीन हो जाना ध्यान है इश्वर की उपासना का सर्वोच तरीका ध्यान ही माना जाता है पूजा उपासना के बाद जिस पद्धती से इश्वर की उपलब्धी हो सकती है वो ध्यान है केवल आखे बंद करना ध्यान नहीं है चक्रों पर उर्जा को संतुलित करना भी आवश्यक है ध्यान एक प्रक्रिया है जो कई चरणों के बाद हो पाता है इन कई चरणों में पहले चक्रों को ठीक किया जाता है ध्यान के सिद्धी के बाद व्यक्ति अनंत सत्ता का अनुभव कर बाता है इसे जमाधी कहा जाता है तमाम गुरुओं और आचारियों ने ध्यान के अलग-अलग विधियां बताई है लेकिन सब के उद्देश एक ही हैं इश्वर की अनुभूती ध्यान में इश्वर प्राप्ती के लिए जितने भी उपाह बताए चाते हैं उन सब के पीछे एक विज्ञान भी जरूर छिपा है तो चली जानते हैं ध्यान के पीछे छिपा विज्ञान दुनिया में सबसे सरल और प्रचलित ध्यान की विधी ओशो ने बताई है इससे ओशो ने सक्रिय ध्यान कहा है जो पांच चरणों में होता है इस ध्यान को समुह में या अकेले करना होता है लेकिन ये समुह में ज्यादा प्रभावश्याली होता है ओशो ने ध्यान की अन्य विध्यों के बारे में भी बताया है आरंभ से लेकर आगे बढ़ने तक कई सीड़ियां बताई गई है ओशो के ध्यान में रंग, सुगंध और निरत्य संगीत पर भी विशीश जोर दिया गया है इनके ध्यान और साध्ना में चक्रों को कमल पुष्प के समान बताया गया है ध्यान एकाग्रमन की वो अवस्था है जो आत्मा का मिलन परमात्मा से करा सकती है जीवन में ध्यान सात्ना का सर्व परिष्थान है आध्यात्मिक उपलब्धी तो बिना ध्यान के संभो ही नहीं है ध्यान का विज्यान बहुत ही व्यापक है देखिए सब ध्यान के विज्ञान के बारे में ये कहा गया है यदाते मोह कलिलम बुद्धि वयती तरिश्यती तदागं तास निर्व juda सोतब रिष्थ शुथश। जब हमारी ये बुद्ध ध्यान करती करती हमको ये पता लग जाता है कि संसार क्या है ब्रम्भांड क्या है नित्य क्या है अनित्य क्या है दीवन क्या है मृत्य क्या है आज ये क्यों घट रहा है पहले भी घटा रहा है भविश्य में घटेगा ध्यान का मतलब एक दिश्टी होती है जब आप ध्यानस्थ हो जाते हैं तो कहते हैं गीता में योगस्था कुरकर्म संसार में पईडामों की चिंता किये बिना जो कर्म करता है वही योगस्त और वही ध्यानस्त कर्म करता है ध्यान से भगवान को पाने का मार्ग सबसे पहले महत्मा बुद्ध ने पताया बुद्ध ने अश्टांग योग के माध्यम से ध्यान का मार्ग बताया आचरण, विवार और जीवन दर्शन के माध्यम से ईश्वर के उपलब्धी के लिए कारे किया बुद्ध के ध्यान पद्धती में चक्र, चक्के की तरह होते हैं बुद्ध की ध्यान पधती अब बहुत सारी पधतियों में घुल मिल गई है ध्यान करने को लेकर कई मत और कई प्रक्रिया बताई गई है पर इन सब में सबसी ज़्यादा जोर दिया गया है एकाक्र मन का ध्यान कर पाना तब ही संभव है जब मन पूर्ण रूप से एकाग्र हो और आपका उस परमेश्वर में विश्वास भी अटल हो क्योंकि बिना इश्वर के क्रिपा के इस दुनिया में कुछ भी संभव नहीं है मन की एकाग्रता ही ध्यान है जब एकाग्र मन किसी उदेश्य या लक्ष के लिए कहीं लीन हो जाता है ये भी जरूरी है ध्यान का लक्ष और उदेश्य अर्थ पुर्ण रहे ध्यान की दवारा आत्मा का परमात्मा से मिलन भी होता है ध्यार से जुड़ी कुछ और पद्धतियों के जरीए समझते हैं ध्यान के इस जटिल विज्ञान को ध्यान से मिल सकते हैं भगवार, ध्यान से हो सकता है कल्यार ध्यान यानी जाकरुकता, ध्यान यानी अनावश्यक कल्पना और विचारों को मन से हटा कर शुद्ध और निर्मल मौन में चले जाना, ध्यान को साधने से इंसान स्वयम ही सदने लगते हैं हमारे पातनेली योगशूत्र में, सांखे दर्शन में ये कहा गया है कि अगर आप धेया सदा मंडल मध्यवर्ती हैं, उसकी महिमा ये है कि किसी भी वस्त पर ध्यान आप करते हैं तो निश्चित है कि आप फुल एनरजी से तैलवत धार धार नहीं होती है तेल की ध्यारा जैसे आपकी बहती है, उस प्रकार से किसी भी ईष्ट के पति या संसार में किसी भी चीज के प्रति उस भाव से उस धारा को धारा के द्वारा धे धारा की तरह देखने को ध्यान करते हैं और अगर आप ऐसा ध्यानास्तो होकर कि किसी कारूप करते हैं या भगवान को पाने का प्रयास करते हैं इस तैलेवत धारा की तरह कभी ही आपको कोई संसार का पुरुशार या भगवान प्राप्त हो सकता है ध्यान का विज्ञान आज का नहीं बलके पौरानिक है दरसल जो ध्यान है वही विज्ञान है ध्यान का संबंध आत्मानु संधान से है परमहन्स योगनन ने भी ध्यान के विज्ञान को बखूबी समझाया है परमहनस योगानन ने ध्यान के जिस विधी का दुनिया भर में प्रचात प्रसार किया वो है क्रिया योग मूल रूप से क्रिया योग पद्दती का विश्कार एक महान गुरू बाबाजी महराज ने किया था इस पद्दती में भी कई चरणों के बाद ही ध्यान तक पहुचने का उसर मिलता है क्रिया योग पद्दती तमाम ध्यान पद्दतियों का अनूठा संयोग है ध्यान आत्मिक विज्ञान का ही दूसरा नाम है मन को किंद्रित करने की किसी भी प्रकार के क्रिया मनो योग को ही ध्यान कहते हैं स्वामी आनंद मूर्ती ने ध्यान के विज्ञान को समझाने की कुशिश की है आनंद मूर्ती जी ने बहुत सारी ध्यान पद्दतियों का स्रिजान और विकास किया शिव, कृष्ण और बुद्ध की ध्यान पद्दतियों को आनन्ध मुर्थी ने दोबारा जिवित किया इन्होंने सहज्यों, विशिश्यों और मथुर साथना जैसी तमाम ध्यान पद्दतियां दी है यहाँ पर भी चक्र कमल के पोष्प किता रही है नियम के साथन की साथना और ध्यान की पद्दतियां व्यक्तिक हो, भौतिक और अध्यात्मिक उपलब्धी दे सकती है ध्यान को लेकर अलग-लग मत्त का जिक्र तो हमने किया लेकिन ध्यान में लीन होने से पहले ये बहुत जरूरी है कि ध्यान के नियम और सावधानियों को भी जान लिया जाए, ताकि ध्यान के प्रभाव से आपका कल्यान हो सके. मुआ अश्यान लेकिन अबर्भाव सावधानियों का क्चे.